क्या हो सकती है MAIDAAN POSTPONED? जी हाँ, यहाँ पे ये अपडेट्स और ये ट्रेंडिंग टॉपिक चल रहा है एट प्रेजेंट कि क्योंकि भाई हुआ ये है मैटर देखो, पर पोस्टपोन होगी या नहीं ये कितना सही है वो भी मैं आपको बता दूँ। आ, कि कुछ अफवाहें भी फैल रही है यहाँ पे कि MAIDAAN POSTPONED होने वाली है। अब होता ये है कि ये देयर इज़ हाई चांस कि कभी-कभी कुछ आपने देखा होगा अफवाह नहीं रहती है, रियल निकल आता है कुछ चीज़ें। पर यहाँ पे अब देखना ये है कि रियल क्या है और रियल क्या नहीं है। तो देखो क्या है, एक अपडेट यहाँ पे देखने को आ, मिलने मिल रही है, MAIDAAN की रिलीज़ फिर टलेगी, प्रोड्यूसर BONEY KAPOOR के खिलाफ शिकायत दर्ज। सिर्फ BONEY KAPOOR ही नहीं, MAIDAAN के जो दूसरे प्रोड्यूसर हैं उनके खिलाफ भी ये शिकायत हुई है। अब हुआ क्या है देखो, अजय देवगन की MAIDAAN इस साल की कुछ फिल्मों में से है जो सम, लंबे समय से टलती आ रही है। इस फिल्म को वैसे तो 10 अप्रैल को रिलीज़ किया जाना है, मगर रिलीज़ से पहले ये फिल्म एक मुसीबत में है। प्रोड्यूसर BONEY KAPOOR के खिलाफ मुंबई में शिकायत दर्ज की गई है। ये शिकायत कैमरा वेंडर्स की तरफ से करवाई गई है। उनका आरोप है कि BONEY KAPOOR ने 1 करोड़ रुपए दिया नहीं है, भुगतान नहीं किया है। पूरा मामला की अगर मैं बात करूं तो BONEY KAPOOR के खिलाफ जो शिकायत है निनाद नाम के शख्स ने की है, वो कैमरा वेंडर है जो कैमरा से जुड़े इक्विपमेंट्स फिल्म मेकर्स को प्रोवाइड करवाते हैं। कैमरा से लेके जो भी इक्विपमेंट्स है वो, मतलब साहित्य जो रहता है वो चीज़ें, ओके। सिर्फ BONEY KAPOOR नहीं, MAIDAAN के दूसरे प्रोड्यूसर्स के खिलाफ भी शिकायत है। इसी के साथ ही मुंबई सिविल कोर्ट से अपील है कि MAIDAAN की रिलीज़ पे रोक लगाई जाए जब तक उनका पैसा नहीं मिलता है। और यहाँ पे ये भी बोला गया है कि कुछ उपकरण लिए थे कैमरा से जुड़े BONEY KAPOOR ने, उनका कोई पैसा दिया नहीं। उन्होंने ये भी बताया कि शुरुआत में उनकी तरफ से भेजे जाने वाले पैसे और इनवॉइस में कोई समस्या नहीं थी, मगर दिसंबर 2020 के बाद उनकी पेमेंट रोक दी गई है। निनाद ने इस विषय पर बोनी से बात की तो बोनी ने उस वक्त निनाद को दिलासा भी दिया कि उनकी बच्ची पेमेंट मिल जाएगी, क्लियर कर दी जाएगी, मगर बाद में करीब 1 करोड़ दिया ही नहीं है और अब एक्शन लेने को बोला है। तो अब उन्होंने क्या बोला है देखो, जो निनाद है ना, उन्होंने जिन्होंने केस मारा है, ठोका इन पे, हमारे पास कोई रास्ता नहीं बचा था, हमने लीगल रास्ता अपनाया और उनकी कंपनी के खिलाफ शिकायत दर्ज की। हमें अभी तक लीगल नोटिस का भी जवाब नहीं मिला है और हमारी रिकवरी के लिए हमारे पास यही एक रास्ता बचा था। MAIDAAN के प्रोड्यूसर्स ने हमें यह भरोसा दिलाया था कि वो दे देंगे पैसा, बकाया है जो चुका मतलब कर देंगे, उन्हें चुका देंगे, मगर उसके बजाय प्रोड्यूसर्स उनकी फिल्म उनकी टीम ने हमसे बातचीत ही बंद कर दी है, हमारे मैसेज का जवाब देना बंद कर दिया है, तो हमारे पास ऐसे में कोई ऑप्शन नहीं दिखा है।
और यहाँ पे ये उन्होंने स्क्रीनशॉट्स वगैरह भी शेयर किए हैं और कि उन्होंने कैसे रिप्लाई नहीं दिया है। BONEY KAPOOR की तरफ से भी जवाब आया, उनका कहना है 63 लाख रुपए का बकाया, 1 करोड़ का नहीं, ऐसा BONEY KAPOOR ने कहा है। अब होने क्या वाला है देखो, मैंने टीम से बात की है, निनाद और उनकी टीम को फिल्म रिलीज से पहले उनके सारे बचे पैसे दिए दिए जाएँगे, जिसमें अभी एक महीना बाकी है। मतलब ये थोड़ी पुरानी रिपोर्ट है, सिर्फ उन्हें ही नहीं बल्कि बाकी वेंडर्स से भी हमने वादा किया है जो हम दे देंगे। कोविड की वजह से ये फिल्म, फिल्म लटकी हुई थी, ये सारे जानते हैं। बोनी ने आगे वापस कुछ कहा, मैंने 45 फिल्में बनाई है, कोई गड़बड़ी नहीं हुई है, कभी ऐसा नहीं हुआ है कि किसी का पैसा नहीं दिया हो, ये कुछ नहीं, बस बातों को घुमाया जा रहा है, जो भी बिल है उसे क्लियर कर दूँगा ब्याज के साथ, बाकी हम उनके नोटिस का जवाब कोर्ट में दे देंगे। और, अ, मूवी रिलीज़ को लेके हम कुछ भी इशू नहीं होने देंगे, मूवी ये टाइम पे रिलीज़ होगी। अजय देवगन की ये फिल्म सैयद अब्दुल रहीम की भूमिका में अजय देवगन इसमें team coach, football team coach में as a, as a team coach नज़र आएँगे, ये तो आपको भी पता है। priyamani गजराज राव भी दिखेंगे। And the movie is safe, movie will not postpone. भाई ऐसे अफवाहों से बचो। ठीक है, BONEY KAPOOR ने कंजूसी करी भी होगी, 1 करोड़ नहीं भी दिया होगा, लेकिन जब कुछ इमरजेंसी आती है ना, इनके लिए 1 करोड़ कुछ नहीं रहता है भाई। ऐसे लोगों के लिए, बहुत अमीर लोग हैं ये, और 1 करोड़ या 63 लाख जो भी इनका कोर्ट में वो केस है, वो कोई बहुत बड़ा ऐसा केस नहीं कि कोई चीफ मिनिस्टर के अगेंस्ट या किसी आगे, एक के अगेंस्ट लगाया हुआ है। It just a normal case, वहाँ पे वो क्लियर हो जाएगा। और 10 अप्रैल जब भी ये रिलीज़ हो रही है उसको अभी, अभी भी 19 डेज बाकी है। मैं पहले भी बोला, ट्रेलर के बाद कोई पोस्टपोन वोस्टपोन का सवाल आने नहीं वाला है, सो जस्ट रिलैक्स रहो। अजय के जो भी फैंस है, नहीं हो रही पोस्टपोन।